हेलो दोस्तों, आप सबका Exam axis परिवार में स्वागत है। मेरे प्यारे दोस्त, आप सबका एसएससी एमटीएस का एग्ज़ाम बहुत ही ज़बरदस्त गया होगा। एसएससी एमटीएस का एग्ज़ाम जो कि इंग्लिश का लेवल हार्ड और जीके जीएस का लेवल इजी दे रहा था। मैथ और रीजनिंग सिर्फ क्वालिफाइंग रखा गया है, यानी कि इसमें आपको सिर्फ बारह बारह क्वेश्चन आपका सही होगा तो आप इसमें क्वालिफाई माने जाएंगे। दूसरी तरफ आपका एक क्वेश्चन तीन नंबर का जीके जीएस और इंग्लिश का था। टोटल आपके डेढ़ सौ नंबर में कितने लाने होंगे, पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश के और पच्चीस क्वेश्चन आपके जीके जीएस, यानी टोटल पचास क्वेश्चन पे ही आपका मेरिट बनेगा। तो आपको कितने नंबर लाना होगा इस पे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि तीन नंबर का एक क्वेश्चन था, यानी टोटल एक सौ पचास नंबर आपका बन रहा है, और उसमें भी मैं आपको बता दूं कि एक गलती पे आपका एक नंबर भी काट लिया जाएगा। यानी अगर आपको कर रहे हैं तो आपको सही करने पे विश्वास करना होगा। अगर आपका दस क्वेश्चन गलत हुआ तो दस नंबर तो जाएगा ही जाएगा, सही वाला लेकर भी जाएगा, यानी तीन चार क्वेश्चन का नंबर आपका लेकर चला जाएगा। तो जो आप लोग सही किए हैं लमसम आपको इंग्लिश में, देखिए इंग्लिश में आपके पच्चीस में अट्ठारह क्वेश्चन के करीब करीब अगर आपका सही है तो आप बहुत ही बढ़िया स्थिति में हैं, आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ही अधिक हैं। दूसरी तरफ आपका जीके जीएस का लेवल डाउन कर रहा था, तो यहाँ पे पच्चीस में भी उन्नीस के करीब करना होगा, क्योंकि जीके जीएस का लेवल डाउन था। क्योंकि मैंने जो पेपर दिया था पच्चीस में मेरा तेईस जीके जीएस सही है, इंग्लिश मेरा थोड़ा गड़बड़ हो गया क्योंकि मेरा इंग्लिश कमज़ोर है एक्चुअली बात करूँ तो। तो आपके टोटल कितने क्वेश्चन होने चाहिए, आपके जीके जीएस में अठारह क्वेश्चन सही होने चाहिए, और ये हो गए आपके इंग्लिश में, सॉरी जीके जीएस में उन्नीस क्वेश्चन और इंग्लिश में अठारह क्वेश्चन, ये आपके टोटल सैंतीस क्वेश्चन सही होने चाहिए। ओके, सैंतीस क्वेश्चन, और सैंतीस क्वेश्चन मतलब सैंतीस गुणे अगर तीन करेंगे तो आप देख सकते हैं सत्तरी का इक्कीस का एक हासिल दो और तितली का नौ दो ग्यारह, यानी करीब करीब अगर आपका एक सौ ग्यारह नंबर से अगर आपका ऊपर है, एक सौ ग्यारह से ऊपर है, तो maybe you are selected in MTS examination. तो उम्मीद करता हूँ, भले आपको बहुत लोग बता रहे होंगे कि एक सौ बीस के करीब कट ऑफ जाएगी, एक सौ तीस चली जाएगी, एक सौ पचास जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा यार। पेपर एक्चुअल में क्या पूछता है उस पर विशेष ध्यान देना होगा। बहुत सारे लोग होंगे जो इंग्लिश में भाई पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस भी किए होंगे, ठीक है, लेकिन जीके जीएस में पच्चीस आउट पच्चीस किए होंगे। अरे यार, वो कुछ लड़के होते हैं, कुछ चुनिंदे लड़के होते हैं, सभी लड़के नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए आपको ये मान के चलना होगा कि अगर एक सौ दस नंबर से ऊपर है, आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी सिलेक्शन के चांसेस बन सकते हैं, ठीक है, आप सेलेक्ट हो सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन अवश्य प्रेस कीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।